हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज मैं एक्सप्लेनेशन करने जा रहा हूँ 2023 के Oscar winning Indian documentary short film the elephant whisperer के स्टोरी कॉन्सेप्ट के बारे में। इस शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री को डायरेक्ट किया है कार्तिकी गोंजाल्वेस ने। इसको डिस्ट्रीब्यूट और स्ट्रीम किया गया है नेटफ्लिक्स के द्वारा। ये कहानी है बमन और बिली नाम के साउथ इंडियन में रहने वाले एक कपल के, जो रघु नाम के एक अनाथ शिशु हाथी के देखभाल करने के लिए अपना जीवन समर्पित करते हैं। एक ऐसे परिवार जो इंसान और जानवर जगत के बीच की दीवार तोड़ के एक ही दुनिया बनाते हैं। डॉक्यूमेंट्री की शुरुआत में ही बमन बताता है कि यह मेरा घर है, जहां मैं पैदा हुआ, जहां जंगल के जीव आज़ादी से घूम सकते हैं। इसी जगह मेरे पूर्वज पीढ़ियों से रहते आए हैं। दूसरे सीन में बेहद ही खूबसूरत मुदुमलाई टाइगर रिजर्व को दिखाया जाता है, जो इंडिया के तमिलनाडु में है। बमन अपने एलिफेंट रघु को नींद से जगाता है, उसको नहलाता है, खाना खिलाता है, जैसे वो कोई जानवर नहीं, उनका अपना ही औलाद हो। असल में बेबी एलिफेंट यानी रघु जब मिला था तब वो बहुत ही दर्द में था, क्योंकि उसका पूंछ कुत्तों ने काट लिया था और उसकी घाव में कीड़े पड़े थे। रघु की माँ बिजली लगने की वजह से मौत हो चुकी थी। लंबे अकाल के कारण इसका झुंड खाने और पानी की तलाश में गांव में भटक रहा था। रघु को उसकी झुंड से मिलाने की बहुत कोशिश की गई, लेकिन सफलता नहीं मिली। बमन की पत्नी बेली बोलती है कि जब पहली बार रघु से मिली, ये मेरे कपड़े खींच रहा था, मुझे इसका प्यार महसूस हुआ, तब मैंने फैसला किया मैं इसका देखभाल करूंगी। असल में वन विभाग ने बमन और बिली को रघु का देखभाल करने की जिम्मेदारी दी थी, जिससे दोनों बहुत ही खुश था। उन लोगों के कोई औलाद नहीं थे। बेली के पहले पति को बाघ ने मार दिया था और उसकी बेटी की भी मौत हो गई थी। उसकी बेटी की जाने की दर्द रघु आने के बाद थोड़ा कम हुआ। वो लोग रघु को ही अपने औलाद मान के उसके साथ जीने लगा। रघु भी बस पाया उन लोगों की प्यार की वजह से ही, क्योंकि शुरुआत में सभी को लगा था रघु नहीं बसने वाले। बमन बोलता है, मेरे लिए हाथी को देखना भगवान को देखने की तरह है। जैसे हम भगवान की पूजा करते हैं, उसकी देखभाल करते हैं, वैसे ही मैं रघु का सेवा करता हूँ। रघु का देखभाल करने से ही हमारे घर में खाना आता है, यही मेरा कर्म और धर्म है। फिर एक दिन वन विभाग ने अम्मू नाम की और एक हाथी बमन को परवरिश के लिए दिया, जिससे अब रघु और अम्मू दो हाथी का एक साथ पालने की जिम्मेदारी होने लगे। पहले पहले तो रघु परेशान था। जब भी अम्मू यानी दूसरे हाथी बमन के पास जाती, रघु उसको हटा देता था, लेकिन धीरे धीरे रघु को अम्मू की आदत होने लगा। फिर एक दिन वन विभाग से फोन आया कि रघु को दूसरे देखभाल करने वाले लोगों को सौंप दिया जाएगा।
बमन और बेली वन विभाग से अनुरोध किया कि वो लोग रघु को उन लोगों से दूर ना करें। जाने के समय रघु बहुत झिझक रहा था। रघु को ले जाने के बाद बमन और बेली कुछ दिनों के लिए ठीक से खा भी नहीं पाए। उन लोगों ने रघु को पालने में सब कुछ लगा दिया था, अपने औलाद की तरह पाला था। बहुत ही मुश्किल से प्यार से उन लोगों ने रघु को पाला था। अब रघु उन लोगों से दूर हो गए थे। बमन बहुत रोया भी था। अब बेली को वही दर्द महसूस हुई थी जब वो अपने बेटी की मौत के समय महसूस की थी। पहले अम्मू बहुत परेशान रही, वो बहुत दिनों तक कुछ भी नहीं खाया क्योंकि वो रघु से अलग होके बहुत दुखी थी। वो लोग फिर से धीरे धीरे अम्मू को देखभाल करने लगे, ठीक उसी तरह जैसे रघु को किया था। लोग उन लोगों को हाथी के माँ बाप नाम से जानने लगे। बमन और बेली चाहते हैं कि उनके बाद आने वाले नौजवान भी हाथी को इसी तरह ही देखभाल करें, ताकि इंसान और जानवर एक साथ एक परिवार की तरह रहे। क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि हाथी बहुत ही खतरनाक होते हैं, हाथी उन लोगों के फसल बर्बाद करते हैं, लेकिन जो हाथी के साथ रहते हैं उनको पता है हाथी बहुत ही शांत और बुद्धिमान जानवर होते हैं। आप अगर उसे प्यार दोगे वो भी आपसे प्यार करेंगे। इस डॉक्यूमेंट्री में इंसान और जानवर के एक अटूट प्यार को दिखाते हैं, कैसे हम इंसान की तरह जानवर भी प्यार के लायक हैं। हमें हमेशा नेचर के साथ अपनापन बना के रहना चाहिए, क्योंकि नेचर ही भगवान है। ये हमको सब कुछ देते हैं, इसलिए हम नेचर को पूजते हैं। जानवर से लेके इंसान तक, इंसान से लेके पेड़ पौधों तक हम पूजा करते हैं, क्योंकि यही तो दुनिया है, नेचर है, यही तो भगवान भी है और हम नेचर से ही जन्मे हैं।